चलिए sir, so very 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 good morning to all of you. I hope you all are doing great. आप सभी लोग बढ़िया होंगे एंड मोस्ट इम्पोर्टेंटली प्रिपरेशन बहुत ही बढ़िया चल रही होंगी, स्टार्ट कर दी होंगी, और अगर अभी तक नहीं की हैं तो भैया पढ़ाई लिखाई चालू करो, करियर पर ध्यान दो, है ना, सी ए सी एस बनो। <laughs> चलिए सर, तो आज के शो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत स्वागत स्वागत। चलिए आज क्या करने वाले हैं, तो सर जैसा हमारा परंपरा है, बस परंपरा को पहले दोहराएंगे और फिर बढ़ेंगे आगे। तो परंपरा क्या है सर, कि सबसे पहले करेंगे अपन रिवीजन। तो रिवीजन बहुत ज़रूरी है, तो सबसे पहले अपन रिवीजन से ही शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि कल की जो हमारी क्लास हुई थी उसमें हमने आपके साथ क्या क्या पढ़ा था। सबसे पहले ये अपन देख लेते हैं कि कल की पढ़ाई कहाँ तक हुई थी सर। तो चले सर, कल कल क्या पढ़ा था, कुछ याद है क्या पढ़ा था कल? तो मुझे जितना याद है कि सबसे इंपॉर्टेंट अगर कल की क्लास में कुछ था तो वो था सर डेफिनेशंस की बात अपन ने शायद शुरू की थी। हाँ जी बिल्कुल, डेफिनेशन से ही शुरू हुआ था। और डेफिनेशन की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहली डेफिनेशन, सबसे ज़रूरी डेफिनेशन जो थी वो थी सर असेसी की। हमने क्या बोला सर, असेसी कौन कहलाएगा sir? Assessee means a person जिससे आप टैक्स कलेक्ट करते हो। जिससे सर टैक्स कलेक्ट किया जाएगा वो हमारे लिए क्या कहलाएगा, असेसी। वो मैं हो सकता हूँ, वो आप हो सकते हैं, वो कोई भी लीगल एंटिटी हो सकती है, करेक्ट। लेकिन अब असेसी की डेफिनेशन इतनी लिमिटेड तो थी नहीं, हमने थोड़ा सा और इसको आगे एक्सटेंड किया और हमने बोला कि असेसी मीन्स अ पर्सन जिससे हम टैक्स कलेक्ट करेंगे वो तो है ही, उसमें हमने कुछ लोगों को साथ में इंक्लूड कर लिया था। कौन कौन से लोग थे जिनको इंक्लूड किया था? जिसके ऊपर जिसके अंडर जिसके जिसके ऊपर कोई प्रोसीडिंग्स चल रही हो अंडर this act, चाहे वो इनकम को लेकर हो, खुद की इनकम को लेकर हो, चाहे किसी दूसरे की इनकम को लेकर हो, चाहे रिफंड को लेकर हो या लॉसेस को लेकर हो, तो इन सब को भी असेसी की डेफिनेशन में रखा जाएगा। फिर हमने बोला कि अगर किस कोई असेसी क्या हो, असेसी इन डिफॉल्ट हो, तो वो भी फिर असेसी की डेफिनेशन में आएगा, ठीक है। फिर एक एक स्टेटमेंट बोला था ना कि every assessee is a person but every person need not be assessee, इसके ऊपर भी अपनी चर्चा कल की क्लास में हुई थी, ठीक है सर। फिर एक नया डेफिनेशन पढ़ा था असेसमेंट। असेसमेंट का क्या मतलब हुआ करता था? असेसमेंट बोले तो सर कि हमने बोला था कि जब भी हम किसी की एक ऐसी इनकम निकालना है जिस पर उसको टैक्स देने की लायबिलिटी आए, तो उस इनकम को कैलकुलेट करना, कंप्यूट करना, जो वो प्रोसेस कहलाती है उसको हम क्या बोलते हैं, assessment. So assessment is basically a procedure of computation of income, और you can say a taxable income, जिस पर हम सामने वाले से टैक्स लेंगे, उस इनकम को कैलकुलेट करना is called assessment. फिर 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 आगे आए थे सर पर्सन में सबसे पहला कौन था सर? तो हमने पर्सन की डेफिनेशन को पढ़ा था और सबसे पहले उसमें था इंडिविजुअल, उसके बाद आया था sir H U F, then company, firm, A O P, B O I, local authority and artificial judicial person. अगर पर्सन की डेफिनेशन की बात करूं और उसमें अगर कुछ खास बोला जाए तो अगर मैं बोलूं कि हमने जब फर्म की बात की थी तो फर्म इंक्लूड एल एल पी, इस बात का हमको ध्यान रखना है। फिर अगर मैं बात करूं कंपनी की तो हमने कंपनी को डोमेस्टिक कंपनी और फॉरेन कंपनी में क्लासीफाई किया था। डोमेस्टिक कंपनी में एक तो आएगी सर आपकी Indian company, Indian company is a domestic company, correct. तो अगर मैं कंपनी में बोलूं तो एक तो डोमेस्टिक कंपनी और एक थी फॉरेन कंपनी, और एक और मैंने इंक्लूड किया था इसमें, एक और कौन सा था? हाँ जी सर, एक ऐसी कंपनी, कौन सी कंपनी सर जो डोमेस्टिक कंपनी में एक तो इंडियन कंपनी और एक ऐसी कंपनी जो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करती हो ऐसी इनकम से जो इनकम इंडिया के अंदर टैक्सेबल हो। अगर किसी कंपनी की कोई इनकम है जो इंडिया के अंदर टैक्सेबल है और उस टैक्सेबल इनकम में से अगर डिविडेंड बांटा जा रहा है तो उस कंपनी को भी डोमेस्टिक कंपनी बोला जाएगा, और दोनों में से जो नहीं है तो वो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, फॉरेन कंपनी। फिर हमने फर्म की बात की थी, पार्टनर क्या होता है, फर्म क्या होता है, पार्टनरशिप क्या होती है, इसके ऊपर भी अपनी एक बहुत बढ़िया चर्चा हुई थी। उसके बाद आगे बढ़े थे, उसके बाद जब आगे बढ़े तो हमने बात की थी ए ओ पी, वी ओ आई की भी बात हुई थी, एसोसिएशन ऑफ पर्सन की बात करें या बॉडी ऑफ इंडिविजुअल की बात करें, ये भी थी। और लास्ट हमने जो वो कंक्लूड किया था वो I think था लीगल अथॉरिटी, अथॉरिटी के बाद आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। यहां तक अपना डिस्कशन हो चुका था, करेक्ट है भाई, यहां तक बिल्कुल, और उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल बिल्कुल क्लियर होंगे। अब आगे की कहानी, और आज से और और जैसे मैंने कल आपको बोला था ना कि डे बाय डे थोड़ा सा अब अपन और इन डेप्थ में जाते जाएंगे इनकम टैक्स के अंदर। तो अब आज की कहानी जो सबसे ज़रूरी है वो है सर रिलेटिंग टू ईयर। एक होता है सर प्रीवियस ईयर और एक होता है असेसमेंट ईयर। देखो लॉजिक बहुत सिंपल है, ये प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर का सिस्टम आया कहाँ से, क्या, क्या है इसके पीछे की वजह, तो आप समझिए कि जब मैं बात करता हूँ ना ये कि मैं पूरे साल इनकम कमाऊं, तो अब मैंने पूरे साल में कितनी इनकम कमाई ये तो कब पता चलेगा, at the end of the year. और जनरली ईयर कौन सा चलता है हमारे यहाँ, तो फाइनेंशियल ईयर ही चलता है, इनकम टैक्स तो फाइनेंशियल ईयर को ही कंसीडर करता है। और फाइनेंशियल ईयर कौन सा होता है सर, कहां से चालू होगा, first of April to thirty first of March. अब मैंने एक साल के अंदर कितनी इनकम कमाई वो मुझे टैक्स देना है जब इकतीस मार्च क्लोज हो जाए और वहां से हो जाएगा नया साल चालू। तो मतलब मैं पिछले साल जितना भी कमाऊंगा उसकी इनकम कहां जाके टैक्स होगी, अगले साल में। अब मैंने जो पिछले और अगले साल बोला उसी को अपन क्या बोलते हैं, previous year and assessment year. तो या तो अपन ऐसा करें कि पहली डेफिनेशन पढ़ लें फिर समझें, या तो उल्टा करें कि पहले समझ लें फिर डेफिनेशन पढ़ें। तो कौन सा ऑप्शन बढ़िया है, पहले डेफिनेशन पढ़ लें, पहले अपन डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, उसके बाद अपन इसके ऊपर, क्योंकि इसके ऊपर चर्चा बहुत लंबी चलने वाली है, लंबी इन the sense कि हमें बहुत सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बना बना के देखने पड़ेंगे और इसके कुछ एक एक्सेप्शन भी आपको मिलने वाले हैं। तो आपको फिलहाल अब ये समझना है कि सर हमारे जो इनकम टैक्स की बात करें तो उसमें दो ईयर चलते हैं, one is previous year and second one is assessment year. अब ये होते क्या है, कैसे होते हैं, आइए अपन धीरे धीरे ही सही इसकी अपन चर्चा कर लेते हैं। तो डेफिनेशन हाँ मिल गई असेसमेंट ईयर की, देखिए सबसे ऊपर ही लिखी है, ये रही सर। असेसमेंट ईयर के अंदर क्या लिखा है बताइए सर, क्या लिखा है?
दिख रहा है क्या, विजिबल है? हाँ जी बिल्कुल। Assessment year means the period of twelve month. तो उन्होंने बोला असेसमेंट ईयर मतलब एक ऐसा साल जिसमें कितने महीने आते हैं सर? बारह महीने आते हैं। Twelve month commencing on, commencing मतलब स्टार्ट होता है कहां से? First of April every year. हर साल का जो पहला अप्रैल होता है वहां से एक नया असेसमेंट ईयर चालू हो जाता है और हर असेसमेंट ईयर में बारह महीने होते हैं। Therefore the period beginning on first of April of one year and ending on thirty first March of next year, income of the previous year of assessee is taxed during the following assessment year at the rate prescribed by relevant finance year. क्या बोला सर उन्होंने? सर अगर मैं समराइज करूं तो उन्होंने बोला असेसमेंट ईयर मतलब एक ऐसा ईयर जिसमें टोटल बारह महीने होंगे, स्टार्टिंग होगी फर्स्ट ऑफ अप्रैल से और खत्म हो जाएगा थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च पर। किसी भी असेसी की इनकम प्रीवियस ईयर की इनकम टैक्सेबल कहां पर होगी? असेसमेंट ईयर के अंदर। यहां तक मामला क्लियर है? यहां तक मामला क्लियर है? तो मतलब इन शॉर्ट मुझे ये समझ में आ गया सर यहां से कि कोई भी व्यक्ति अगर इनकम अर्न करता है तो जो उसकी इनकम का फंडा है, जो उसका इनकम का कॉन्सेप्ट है, वो प्रीवियस ईयर में पैसा कमाएगा और उस इनकम पर असेसमेंट ईयर में क्या देगा? टैक्स देगा। अब जैसे अगर अपन कुछ लिखना चाहें, कुछ करना चाहें तो अपन एक बार करने की कोशिश करते हैं कि सर ये फंडा है क्या। तो जैसे मैं आपको कुछ डेट्स लिखता हूं। अच्छा, एक कंफ्यूजन सबसे बड़ा जो स्टूडेंट के मन में है कि सर हम जो जिस एग्जाम में हम बैठ रहे हैं उसके लिए असेसमेंट ईयर कौन सा एप्लीकेबल है, तो ये बड़ी कंफ्यूजन होती है। तो अपन उसके थ्रू एक एग्जाम्पल लेते हैं कि आपको कैसे चलना है। ठीक है सर, अपन एग्जाम्पल कैसे लें कि सर आपका मान लो अटेम्प्ट है जून, है ना, जून कौन सा ईयर, तो अपन लिख देते हैं यहाँ जू जून, रुको, ओके, तो मैं लिख रहा हूं सर जून चौबीस, करेक्ट है, आप जून चौबीस में देंगे। अब मैं आपसे पूछता हूं, जब आप इनकम टैक्स के पेपर में बैठोगे, क्योंकि अब तो डिस्क्रिप्टिव है, न्यू स्कीम के हिसाब से बात करें, सब कुछ आपको कंप्यूट करना है, वो आपसे बोल रहे हैं कि सर किसी भी असेसी की इनकम को कंप्यूट करिए, इनकम को कैलकुलेट करिए। आप जून चौबीस के एग्जाम में बैठे, आप मुझे बताइए आप उसकी कौन सी इनकम कंप्यूट कर सकते हैं, कौन सी इनकम कंप्यूट करने की आपके पास अभी फिलहाल कैपेसिटी है या इंफॉर्मेशन है जिसके बेसिस पर आप उसकी इनकम कैलकुलेट, कौन सी इनकम को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अपन ऐसा बोले कि सर अगर मैं फाइनेंशियल ईयर को कंसीडर करूं तो चौबीस की बात की सर, तो मैं इकतीस मार्च चौबीस, यहीं तक की उसकी इनकम आप कैलकुलेट कर सकते हैं। जून में तो आप बैठे ही हो ना, तो सर उसके बाद की इनकम तो अभी आई भी नहीं है, तो आप कर तो पाओगे उसके पिछले की। मतलब मैं अगर इसको पूरा लिखूं तो आपने कहानी लिखी है first of April two thousand twenty three, आप उसकी कौन सी इनकम कैलकुलेट कर रहे हो? एक अप्रैल तेईस से लेकर इकतीस मार्च, उसकी इसी इनकम को आप जून में कंप्यूट कर सकते हो, हाँ या ना? तो सर एक अप्रैल तेईस से लेकर अगर मैं मार्च चौबीस तक की बात करूं, इकतीस मार्च चौबीस तक की बात करूं, तो ये आपके लिए क्या कहलाएगा? Previous year, correct? This is your previous year. अब असेसमेंट ईयर क्या होता है सर? तो सर मैं एक अप्रैल तेईस से लेकर इकतीस मार्च चौबीस तक की जो इनकम मैंने कमाई है वो अगले साल टैक्सेबल होगी। उन्होंने अभी बोला ना कि हर एक अप्रैल से असेसमेंट ईयर चालू हो जाता है और वो कितने महीने का होता है? बारह महीने का। तो मतलब जब यहां से एक अप्रैल आया होगा, कौन सा? एक अप्रैल चौबीस, करेक्ट? और खत्म कहां होगा ये? इकतीस मार्च पच्चीस, if I am not wrong, correct? तो ये आपके लिए क्या हो जाएगा sir? This is your assessment year, हाँ या ना? तो आपका असेसमेंट ईयर कौन सा हो गया? चौबीस पच्चीस, बोलो हाँ। तो अभी कौन सा असेसमेंट ईयर एप्लीकेबल है आपको? बोलो अभी कौन सा है? चौबीस पच्चीस। अब फाइनेंस एक्ट कौन सा एप्लीकेबल है आपको? तो मैंने जब परसों नरसों बात हुई थी फाइनेंस एक्ट के बारे में, तो मैंने बोला था आपका बजट कब आता है? तो फरवरी में, और फरवरी में बजट आता है आपका। तो मुझे बताओ सर, अगर फर्स्ट ऑफ फरवरी अभी भी आएगा, जब फर्स्ट ऑफ फरवरी पर कोई बजट आएगा, first of February two thousand twenty four, correct? ये सर बजट पिछले का होगा कि अगले का होगा? सर ऑब्वियसली बात है ये पिछले की कहानी नहीं, ये तो आगे का पर्सपेक्टिव बता रहे हैं, आगे का एस्टिमेशन बता रहे हैं, आगे की पॉलिसीज बता रहे हैं, हाँ या ना? मतलब ये एप्लीकेबल कहां से होगा? अगेन फर्स्ट ऑफ अप्रैल चौबीस से बजट बनेगा, बोथ हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट में जाएगा, वहां से आगे प्रेसिडेंट के पास जाएगा और वो बन जाएगा फाइनेंस एक्ट, हाँ या ना? ऐसी प्रोसेस होती है। तो जो बजट आपका आएगा ये तो है सर अगले साल का, तो ऐसे पिछले साल का भी आया होगा, और हमें सर अगले साल का फॉलो करना है या इनकम कौन सी आप कैलकुलेट कर रहे हो? तेईस चौबीस की, तो मैं बजट चौबीस पच्चीस का तो फॉलो करूंगा नहीं सर, बट ऑब्वियस है जिस साल की मैं इनकम कैलकुलेट कर रहा हूं तेईस चौबीस की, तो बजट भी या फाइनेंस एक्ट भी मैं उसी का ही फॉलो करूंगा। इसलिए फाइनेंस एक्ट आपका कौन सा एप्लीकेबल होता है? Finance act twenty three. Getting the concept? पक्का? तो ये अपन समझ पाएंगे कि जिस अटेम्प्ट में हम बैठे हैं उसका फाइनेंस फाइनेंस एक्ट के साथ साथ उसका असेसमेंट ईयर कौन सा है, क्या कंसीडर कर पाएंगे। तो आप तो ऐसा सोचा करो, ऐसा बोला करो, या बिल्कुल अगर शॉर्टकट की बात करें कि सर जिस अटेम्प्ट में मैं बैठा हूं, मैं बैठा हूं चौबीस में, तो चौबीस पच्चीस मेरा क्या है असेसमेंट ईयर, इसका एक साल पीछे चले जाओ तो वो आपका क्या है प्रीवियस ईयर। अगर से फॉर एग्जांपल कोई बच्चा पच्चीस में बैठे, जून पच्चीस में बैठे अटेम्प्ट देने, तो वो बैठा कब है? जून पच्चीस, मतलब पच्चीस छब्बीस is the assessment year, और उसका एक साल पहले चौबीस पच्चीस is the previous year.
करेक्ट है बात? चलो आगे और और समझेंगे और समझेंगे, लेकिन पहले असेसमेंट ईयर अपन ने क्या समझा सर, बारह महीने होंगे, फर्स्ट ऑफ अप्रैल से चालू होगा, थर्टी फर्स्ट मार्च में खत्म हो जाएगा, करेक्ट। मतलब sir in short assessment year में बारह महीने तो रहने वाले हैं। क्या कोई भी असेसमेंट ईयर बारह महीने से कम का हो सकता है? क्या कोई भी असेसमेंट ईयर बारह महीने से कम का हो सकता है? हाँ या ना, बोलिए। हाँ, ये देखो सोचना पड़ेगा, सोचेंगे तो काम चलेगा, सोचना तो पड़ेगा कि हो सकता है क्या, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। चलो अभी देख लेते हैं हो सकता है कि नहीं हो सकता है, लेकिन उसके पहले असेसमेंट ईयर के साथ क्या पढ़ लें, प्रीवियस ईयर पढ़ लें। चलो सर प्रीवियस ईयर में क्या लिखा है, प्रीवियस ईयर बोले तो income tax is payable on the income which is earned during the previous year and it is assessed in the immediately succeeding financial year which is called an assessment year. ठीक है sir, previous year is nothing, it is a year in which you are earning any income. अगर किसी साल के अंदर आप कोई इनकम कमा रहे हो तो वो आपके लिए क्या है, प्रीवियस ईयर है। जनरली जो आपका फाइनेंशियल ईयर होता है वही आपका क्या होता है, प्रीवियस ईयर होता है। प्रीवियस ईयर में जो मैं कमाऊंगा उसकी इनकम टैक्सेबल हो जाएगी कहां पर जाके, असेसमेंट ईयर के अंदर। लेकिन अब जैसे मैंने अभी आपसे क्वेश्चन पूछा कि क्या कोई फाइनेंशियल ईयर ऐसा हो सकता है जिसमें बारह महीने से कम का समय हो, क्योंकि प्रीवियस ईयर के अंदर भी जनरली बारह महीने होते हैं और असेसमेंट ईयर के अंदर भी जनरली बारह महीने होते हैं। लेकिन एक कॉन्सेप्ट की सर असेसमेंट ईयर कभी भी बारह महीने से कम का नहीं हो सकता है, लेकिन प्रीवियस ईयर बारह महीने से कम का हो सकता है। सर कैसे बताइए कैसे होगा? अब आपने बोल तो दिया कि हो सकता है कमाना, हाँ करेक्ट बात है, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। देखो मैं एक अपन ना एक काम करते हैं, टाइमलाइन बनाते हैं और इस टाइमलाइन के थ्रू सीखने की कोशिश करते हैं। मैं यहाँ पर दो तीन साल ऐसे लिख देता हूँ, तो मान लो मैंने लिखा अट्ठारह, उन्नीस और बीस, ठीक है। और मान लो मैंने बिजनेस स्टार्ट किया था फर्स्ट ऑफ अगस्त दो हज़ार अठारह में। कब से स्टार्ट किया? फर्स्ट ऑफ अगस्त दो हज़ार अठारह में। तो generally previous year is also started from first of April, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर आपका कहाँ से चलता है? फर्स्ट ऑफ अप्रैल से चलता है, मार्च में खत्म होता है। तो आपका प्रीवियस ईयर और फाइनेंशियल ईयर ऑल टुगेदर अगर बोलूँ तो सेम बात है, करेक्ट। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हुई कि मेरा बिजनेस ही कहाँ से चालू हुआ? फर्स्ट ऑफ अगस्त से। मतलब मैंने कमाना कहाँ से चालू किया? एक अगस्त से। तो ये जो मेरा साल होगा, दो हज़ार अठारह की बात कर रहा हूं, ये मेरा साल चालू होगा first of August to thirty first nineteen, correct. तो eighteen nineteen is my previous year, हाँ या ना? अब एटीन नाइनटीन की इनकम कहां पर टैक्सेबल होगी? अगले साल असेसमेंट ईयर में नाइनटीन ट्वेंटी। लेकिन नाइनटीन ट्वेंटी को अगर आप गौर से देखो तो इसमें बारह महीने या इससे कम है, उसमें तो बारह महीने ही है। मतलब असेसमेंट ईयर में कभी भी बारह महीने से कम, लेकिन प्रीवियस ईयर में बारह महीने से कम हो सकते हैं। अगर मैंने यही बिजनेस सर एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस में चालू किया होता, डेट सुनो, एक जनवरी दो हज़ार, तो जनवरी फरवरी मार्च, मेरा प्रीवियस ईयर कितने महीने का होता? केवल तीन महीने का। लेकिन असेसमेंट ईयर अभी भी बारह महीने का ही होता। अरे हाँ या ना? अच्छा सर, तो इसका मैं यहां लिख देता हूं, ये है आपका प्रीवियस ईयर और इसका असेसमेंट ईयर क्या बन जाएगा, उन्नीस बीस, चलेगा। अच्छा अब ऊपर चलते हैं, दूसरा साल देखते हैं। दूसरा साल कौन सा लिखा है सर? ईयर नंबर टू कौन सा लिखा है सर? ये वाला ईयर नंबर टू लिखा है नाइनटीन, मतलब ये चालू कहां से होगा? फर्स्ट ऑफ अप्रैल नाइनटीन से, और चलेगा कहां तक? इकतीस मार्च ट्वेंटी तक। ये इकतीस मार्च जो ट्वेंटी मैंने बोला, ये क्या है आपका प्रीवियस ईयर है। ये आपका क्या हो गया? Previous year. इसकी इनकम टैक्सेबल कहां पर होगी? असेसमेंट ईयर बीस इक्कीस में। और अगर मैं बीस इक्कीस में जाऊं तो ये प्रीवियस ईयर चालू होगा एक अप्रैल बीस से लेकर इकतीस मार्च इक्कीस तक, और इसका असेसमेंट ईयर क्या होगा? इक्कीस बाईस। मतलब यहां से एक और चीज समझ में आई कि हर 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 ईयर असेसमेंट ईयर भी होता है और हर ईयर प्रीवियस ईयर भी होता है। तो अगर आज कोई ईयर प्रीवियस ईयर है तो वो किसी पिछले ईयर के लिए क्या रहा होगा? असेसमेंट ईयर रहा होगा। आज कोई ईयर अगर असेसमेंट ईयर है तो आने वाले समय के लिए वो फिर क्या बन जाएगा? प्रीवियस ईयर बनेगा। बोलो हाँ या ना? तो ये कॉन्सेप्ट किसका है? प्रीवियस ईयर और असेसमेंट। तो इन शॉर्ट अगर मैं जनरल बात करूं तो जनरल रूल ये है कि sir income of the previous year is assessed in the assessment year. Income of the previous year is assessed in in the assessment year. Correct है बात। However there are some exceptions. और जब मैं एक्सेप्शंस बोलता हूं तो एक्सेप्शन मतलब क्या होता है सर? हाँ, प्रोवाइडेड that बोल सकते हैं, जहां पर सर ये बात एप्लीकेबल नहीं होगी। हाँ, एक्सेप्शन टू this rule मतलब जनरल रूल क्या है सर कि income of the previous year is assessed taxed in the assessment year. लेकिन हाउएवर है सर, कुछ जनरल रूल हैं, कुछ जनरल रूल के कुछ एक्सेप्शन हैं जहां पर ये वाला रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। मतलब आपको प्रीवियस ईयर की इनकम पर प्रीवियस ईयर में ही टैक्स देना पड़ेगा, या टैक्स देना नहीं बोल सकते हैं, ज़्यादा सुटेबल ये रहेगा कि प्रीवियस इन ईयर की इनकम प्रीवियस ईयर में ही असेस्ड हो जाएगी। असेस मतलब असेसमेंट हो जाएगा उसका, कंप्यूट हो जाएगी, फिर टैक्स निकलेगा तो टैक्स देना, और इनकेस नहीं निकला तो देने की जरूरत नहीं, लेकिन उसका असेसमेंट प्रीवियस ईयर में ही हो जाएगा। तो ऐसी है सर चार situation. Situation number one, income of non resident from shipping. अब जनरली पता है शिपिंग बिजनेस वाले जो होते हैं ना, बड़े होशियार होते हैं। शिपिंग बिजनेस वाले जो शिप का बिजनेस करते हैं ना, ये लोग पता है क्या करते हैं, इनका जो बिजनेस है ना वो रजिस्टर्ड करवाते हैं ऐसी कंट्री में जहां पर टैक्स लगता ही नहीं है।
ऐसी बहुत सारी कंट्रीज हैं जिनको टैक्स हेवन अपन बोलते हैं, उनमें टैक्स है ही नहीं। तो सर ये लोग अपना बिजनेस कहाँ करवाएंगे, रजिस्टर्ड कहाँ करवा लेंगे? ऐसी कंट्री में जहाँ टैक्स होता ही नहीं है। तो और इनका फंडा ये रहता है कि मैं पूरी इनकम लेकर कहाँ जाऊँगा, उस कंट्री में जहाँ पर हम रजिस्टर्ड हैं और वहाँ पर हमें टैक्स देने की जरूरत। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट है, कोई भी गवर्नमेंट क्या बोलती है कि सर आप किसी भी कंट्री से आए और हमारे पोर्ट पर आए, आपने वहाँ से मान लो कोई ट्रांसपोर्ट के लिए कोई सामान लादा, पैसेंजर्स को उठाया, पैसेंजर्स को छोड़ा, और आप उनसे फेयर फ्रेट सब चार्ज कर रहे हो, मतलब अल्टीमेटली आप कमा के कहाँ से ले जा रहे हो? हमारे यहाँ से। और आप क्योंकि आपका यहाँ इंडिया में तो कोई एग्जिस्टेंस है ही नहीं, तो ये तो फिर बढ़िया बात हो गई कि तुम हमारे यहाँ से कमा के और निकल लोगे। तो फिर गवर्नमेंट बोलेगी ना, ऐसा नहीं हो पाएगा, अगर मैं ये इंतजार करूंगा कि तुमने इस साल कमाया और टैक्स कब लेंगे अगले साल, तो तुम्हें ढूंढेंगे कहां। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि तुम एक बार हमारे पोर्ट पर आए, तुमने वहां से या तो सामान उठाया, रखा, पैसेंजर्स को एम्बार्क किया या तो ले गए और उनसे फ्रेट और फेयर चार्ज कर लिया। लेकिन जब मैं असेसमेंट ईयर तक का वेट करूंगा तो तुम्हें ढूंढूंगा कहां, तुम इनकम तो आज कमा के। तुम उनको बोला कि नहीं, जाने से पहले आपको टैक्स दे के जाना पड़ेगा। तो वो क्या बोलेगा, नहीं sir, income of the previous year is assessed in the assessment year. तो हम क्या बोलेंगे, नहीं, इसके कुछ एक्सेप्शन है और आप उस एक्सेप्शन की कैटेगरी में फॉल होते हो। आप नॉन रेसिडेंट हो और आप शिपिंग बिजनेस कर रहे हो, तो आपको अपनी इनकम पर असेसमेंट ईयर में नहीं, प्रीवियस ईयर के अंदर ही आपको असेसमेंट करवाना पड़ेगा। एक बार पढ़ लेते हैं क्या लिखा है sir. Section one seventy two, a non resident who is carrying on shipping business. Sir एक कोई नॉन रेसिडेंट हो जो सर शिपिंग, देखो इंपॉर्टेंट क्या है सर, नॉन रेसिडेंट होना चाहिए, शिपिंग बिजनेस होना चाहिए, and earn income in at any port in India. अगर कोई भी इनकम अर्न कर रहा है किसी भी पोर्ट में इंडिया के अंदर, shall be charge to tax before the ship is allowed to leave. Sir India का पोर्ट छोड़ने से पहले आपको असेसमेंट करवाना पड़ेगा। Hence income is deemed and computed at presumptive rate of, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है सर, एम सी क्यू के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो एम सी क्यू में सबसे पहले तो यही आ सकता है कि सर इनमें से कौन सा एक्सेप्शन है या कौन सा एक्सेप्शन नहीं है। अगर एक्सेप्शन के साथ दे दिया तो वो आपको क्या करेंगे, इनकम दे देंगे टोटल, कि उन्होंने इतनी अर्न करी, बताइए इसकी टोटल असिस्ट जो इनकम आएगी वो कितनी आएगी। तो उसने अगर जितना भी कमाया, अगर उसने एक लाख रुपए कमाया तो उसका साढ़े सात परसेंट क्या हो जाएगा, उसका असेस्ड इनकम हो जाएगी, उस पर फिर उसको टैक्स देना पड़ेगा। तो कितना रखना है sir, seven point five percent of the amount of the fare और फ्रेट। फेयर बोले तो अगर वो किसी को पैसेंजर को ला रहा है, ले जा रहा है, तो उससे फेयर चार्ज करेगा, और अगर कोई ट्रांसपोर्टेशन का काम कर रहा है तो उससे क्या चार्ज करेगा वो, फ्रेट। तो जो भी अमाउंट है टोटल किसका, या तो फेयर का या तो फ्रेट का, उसका कितना, साढ़े सात परसेंट, वो कहलाएगी उसकी इनकम। टैक्स नहीं है ये, ये साढ़े सात percent is not at the amount of tax, ये टैक्स अमाउंट नहीं है। जैसे आप क्या करते हो, ग्रॉस इनकम निकालते हो ना, फिर खर्चे माइनस करते हो तो क्या निकल के आता है, नेट प्रॉफिट। वो उसकी क्या कहलाती है, टैक्सेबल इनकम। फिर उस पर आप क्या लगाते हो, टैक्स। अब देखो सरकार ये बोल रही है कि एक तो तुम बाहर के आदमी, तुम्हें हम वैसे ही रोक रहे हैं, अब कहाँ तुमसे खर्चे पूछते बैठे रहेंगे, फिर कहाँ तुम हिसाब दोगे, तुम्हारे पास भी इतना टाइम नहीं और हमारे पास भी इतना टाइम। एक काम करते सब छोड़ो ना तुम्हारी ना हमारी, तुम तो ये बताओ तुमने टोटल फेयर कितना कलेक्ट किया या टोटल फ्रेट कितना कलेक्ट किया। उसने कहा साहब एक लाख रुपए, ठीक है एक लाख रुपए किया, मैंने कहा उसका साढ़े सात परसेंट आपकी क्या कहलाएगी, टैक्सेबल इनकम। फिर बाकी वो स्लैब लैब है जो वो चलेगा। नेट, हाँ बिल्कुल सही समझे। When I am saying taxable income, that means it is a net income. Getting the concept? So seven point five percent of the amount of the fare or freight charged by non-resident ship from the Indian. ये हम पहले व्यक्ति को रोकेंगे। एक्सेप्शन पहला क्या बोलता है कि कोई भी नॉन रेसिडेंट है जो शिपिंग बिजनेस करता हो, वो उसकी जो इनकम होगी वो प्रीवियस ईयर में ही असेस्ड हो जाएगी, उसको असेसमेंट ईयर तक जाने की जरूरत नहीं है। This is exception number one. Exception number two क्या लिखा सर? एक्सेप्शन नंबर टू क्या लिखा है? Income of the person leaving India either permanently और फॉर, तो वही वाला सर, अच्छा चलते हैं दुआओं में याद रखना। तो आप सोच कर देखो ना, कोई व्यक्ति आया इंडिया में रहा और अब वो जा रहा है, मान लो जॉब लग गई है किसी भी पर्पज से, बिजनेस के पर्पज से इंडिया को छोड़कर जा रहा है, या तो परमानेंटली जा रहा है क्या अब आएगा ही नहीं, या तो सर अभी आने का फिक्स नहीं है कि कब आएगा। और अगर ऐसे लोगों को गवर्नमेंट इंडिया से जाने दे तो इंडियन गवर्नमेंट का तो बड़ा नुकसान हो जाएगा। भाई हम जब तक टैक्सेबिलिटी लाएंगे असेसमेंट ईयर में तुम मिलोगे ही नहीं, तो टैक्स लेंगे किससे? अरे हाँ या ना, अरे हाँ या ना। तो फिर क्या करना चाहिए सर उनको? असेसमेंट ईयर तक वेट, आप तो जाने से पहले, करेक्ट है बात। तो यही लिखा है, देखो क्या लिखा है sir, section number one seventy four, when it appears to the assessing officer, अगर असेसिंग ऑफिसर को ऐसा लगता है that individual may leave India and has no intention of returning back. अगर असेसिंग ऑफिसर को लगता है कि कोई भी पर्सन इंडिया छोड़कर जा रहा है और उसका लौटने का अभी फिलहाल कोई भी इंटेंशन, कोई भी ऐसी प्लानिंग नहीं है, तो फिर क्या करो sir, income is charge to tax during same assessment year. Same assessment year मतलब जो प्रीवियस ईयर है वो भी तो किसी के लिए असेसमेंट ईयर होगा, तो सेम असेसमेंट ईयर कहने का मतलब है प्रीवियस ईयर। कि अगर कोई भी पर्सन ऐसा है जो लीव कर रहा है, इंडिया को छोड़कर जा रहा है और उसका रिटर्न करने का, रिटर्न होने का कोई भी इंटेंशन नहीं है, तो हम उसकी इनकम उसी प्रीवियस ईयर में असेस करेंगे और उससे वहां पर टैक्स चार्ज कर लेंगे। हमें उसके लिए असेसमेंट ईयर तक का वेट करने की जरूरत नहीं। This is exception number two.
Now moving on, exception number three क्या लिखा है, income of the body is formed for. अच्छा ये भी तो हो सकता है कि हमने कोई ए ओ पी बनाया, कोई बी ओ आई बनाया, जॉइंट वेंचर्स की कहानी चलती है, वो एक शॉर्ट पीरियड के लिए बनते हैं कि मान लो कोई मेरे पास एक प्रोजेक्ट आया आज, से फॉर एग्जांपल मेरे मेरे पास ना cs executive की क्लासेस आई, क्लासेस कितनी चलेंगी, से for example three months, correct है, अच्छी खासी स्ट्रेंथ है, मान लो सौ दो सौ पाँच सौ बच्चे हैं, तो हमने ना एक ये एक बॉडी बनाई जिसके अंदर हम ये क्लासेस चलाएंगे। क्लास का ड्यूरेशन कितना रहेगा, साढ़े तीन महीने। तो हमने ये रखा, जो भी हम लोग थे पूरे ग्रुप में लोग, हमने ये रखा कि यार एक काम करते हैं, साढ़े तीन महीने चलाएंगे और वंस कोर्स is completed हम हमारी जो फर्म है उसको क्या कर देंगे, डिसॉल्व, खत्म। तो सोच कर देखो मैंने कितना चलाया सर, तीन महीने या साढ़े तीन महीने, जो भी आप ले लें। तो अब मैंने से फॉर एग्जांपल बनाई, मान लो एक डेट ले लेते हैं first of August two thousand twenty three पर हमने फर्म बनाई, और मान लो टोटलिटी में मोटे मोटे अगर ले लें तो मान लो टेंथ ऑफ दिसंबर पर मैंने क्या कर दी, ये डिसॉल्व कर दी, इसी साल बनाई और इसी साल खत्म। अब जनरली इसकी इनकम कब होनी चाहिए थी टैक्सेबल, असेसमेंट ईयर में जो आएगा, लेकिन उस तक तो बॉडी जो बनाई थी उसका कोई एग्जिस्टेंस ही, तो फिर जब बॉडी ही नहीं रही तो उससे टैक्स कैसे कलेक्ट करोगे। तो गवर्नमेंट ये बोलती है, लॉ मेकर्स ये बोलते हैं सर कि अगर कोई भी आपने बॉडी को फॉर्म किया है और उसका पर्पज है कि आप शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए कर रहे हो और उसके बाद आप बाइंडिंग अप कर दोगे, बंद कर दोगे, तो फिर इससे अच्छा है कि आप असेसमेंट ईयर तक जाएं, हम तुम रहोगे नहीं तो फिर टैक्सेबिलिटी तो वैसे भी नहीं आएगी। आप बोलो ना जब आदमी नहीं रहा तो सर उससे बुराइयां कैसी, अपन बोलते कि नहीं बोलते, जब आदमी नहीं रहा तो फिर गिले शिकवे कैसे, तो वही तो है, जब बॉडी नहीं रही तो फिर टैक्स कैसा। गवर्नमेंट देखो अपना लॉस कभी भी नहीं करना चाहेगी, गवर्नमेंट अपना लॉस किसी भी हालत में नहीं करेगी। और गवर्नमेंट को पता है कि अगर एक बार बॉडी बनाई, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए बनाई, और अगर एक बार इसका वाइंडिंग अप हो गया तो जब बॉडी नहीं रही तो टैक्स कैसा, अरे हाँ या ना। तो उन्होंने बोला कि एक काम करो, आप शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए आए थे ना, अब आप वाइंडिंग अप कर रहे हो ना, तो वाइंडिंग अप करने से पहले अभी तक आपने जो भी कमाया है, नहीं भी कमाया है, टैक्स दो मत दो, असेसमेंट करवाओ। असेसमेंट होगा, इनकम अगर टैक्सेबल आएगी आप टैक्स दीजिए, नहीं आएगी हमें कोई दिक्कत, सिंपल। तो असेसमेंट तो कराना पड़ेगा। वही लिखा है sir section number one seventy four A क्या बोल रहा है, when it appears to the assessing officer that any organisation is formed for a particular event and is likely to dissolve. देखो ये नहीं बोला कि कंपलसरी डिसॉल्व हो ही रहा है, अगर असेसिंग ऑफिसर को लगता है कि डिसॉल्व हो सकता है ड्यूरिंग the current, भैया फिर क्या करो, डिसॉल्व करने से पहले टैक्स लायबिलिटी पे ऑफ करो, असेसमेंट कराओ और टैक्स भरो। ये है exception number three. Exception number one क्या था, non resident shipping business. Exception number two क्या है, person living in India for long time और for permanently. Exception number three क्या है sir, income of formed bodies formed for short duration. और फोर्थ एक्सेप्शन क्या है सर, एक्सेप्शन नंबर फोर क्या दिख रहा है, income of person trying to transfer his assets with a view to avoid, एक कॉन्सेप्ट होता है पता, आगे जाकर अपन पढ़ेंगे, क्लबिंग ऑफ इनकम।
क्या होता था देखो, पहले समय में क्या करते थे लोग, जैसे लिमिट होती थी ना, एक स्लैब रेट चलती हैं, तो लोग क्या करते थे, जैसे मेरे पास इनकम है बहुत ज़्यादा, तो मैं क्या करूँगा, मेरे इनकम को ना दो चार लोगों में बांट दूंगा, फैमिली मेम्बर्स में। से फॉर एग्जांपल मेरी इनकम है से से for example ten lakh rupees, और मान लो ऐसा कि अभी स्लैब कितना चल रहा है, ढाई लाख, तो ढाई लाख के ऊपर तो मुझे टैक्स देना पड़ेगा, हाँ या ना। तो मैंने दिमाग लगाया, मैंने क्या किया, ढाई लाख मेरे पास रखा, अगला ढाई लाख था मेरी वाइफ के नाम को दे दिया, अगला ढाई लाख मैंने एक फर्स्ट अपने जो बच्चा है उसको दे दिया, और बचा हुआ ढाई लाख एक और बच्चे को दे दिया। सबके पास कितना कितना हो गया, ढाई ढाई लाख, करेक्ट। मिनिमम कितना था, ढाई लाख, तो मेरे ऊपर टैक्स लाइबिलिटी जीरो, बाकी तीन के ऊपर टैक्स लाइबिलिटी जीरो, तो बच गया ना टैक्स। तो लोग क्या कर रहे हैं सर, टैक्स को अवॉइड करने के लिए क्या करते थे, इनकम का ट्रांसफर कर देते थे या असेट्स को ट्रांसफर कर देते। तो वहां पर एक कॉन्सेप्ट लाया गया जो आगे जाकर अपन डिस्कस करेंगे, उसको बोलते हैं क्लबिंग ऑफ इनकम। तो इस कॉन्सेप्ट में मैंने जो एग्जाम्पल दिया इसमें पता है क्या करते हैं लॉ मेकर्स, बोलते हैं कि तुम किसी को भी बांट दो, हमें कोई दिक्कत। हम बच्चे से पूछेंगे कि आपके पास पैसा कहां से आया, बच्चा बोलेगा पप्पा ने दिया। तो ये बच्चे का पैसा किस में जोड़ देंगे, पप्पा के में। पहले बच्चे का जोड़ा तो ढाई से मेरी इनकम कितनी पहुंच गई, पांच। दूसरे बच्चे का जोड़ा तो कितनी पहुंच गई, साढ़े सात। वाइफ से पूछेंगे आपके पास पैसा कहां से आया, बोले इन्होंने दिया, उसको भी जोड़ दो तो कितनी हो गई। रहने दो सबके पास ढाई ढाई, हम ढाई उनसे मांग नहीं रहे, लेकिन उस ढाई पर टैक्स किससे लेना ये हम डिसाइड कर रहे हैं। और वो कैसे डिसाइड करेंगे, by the concept of clubbing of income. तो हम तीनों लोगों की इनकम को मेरी इनकम के अंदर क्या कर देंगे, क्लब कर देंगे, और मेरी टोटल इनकम बढ़कर कितनी हो जाएगी, दस लाख। अब ले लो आप टैक्स और लिया जाएगा। It is called clubbing of income. वैसे ये कॉन्सेप्ट है बेटा, income of person trying to transfer his assets. कोई भी पर्सन है जो अपनी असेट्स को ट्रांसफर कर रहा है, कोई भी पर्सन है जो अपनी असेट्स को ट्रांसफर कर रहा है, ट्राई कर रहा है कि ट्रांसफर कर दे, उसका पर्पस क्या है, ताकि टैक्स बच जाए। तो लॉ मेकर क्या बोल रहा है, आपको जिसको अपनी असेट ट्रांसफर करना ना कर दो, हमें कोई दिक्कत, लेकिन ट्रांसफर करने से पहले ट्रांसफर करने से पहले आपका होगा असेसमेंट। सर देखो आप असेट्स ट्रांसफर करो, ये लीगल तो है नहीं और हम आपको रोक भी नहीं सकते, आपको जिसको असेट ट्रांसफर करना कर दीजिए, लेकिन सर असेट ट्रांसफर करने से पहले आपको क्या कराना पड़ेगा, आपका असेसमेंट कराना पड़ेगा, और अगर कोई टैक्स लायबिलिटी आ रही है तो वो टैक्स लायबिलिटी पे करनी पड़ेगी। करेक्ट है बात। तो ये हो गया एक्सेप्शन नंबर चार। एक बार जल्दी से अंदर पढ़िए क्या लिखा है। When it appears to the assessing officer that during the current assessment year any person is likely to charge, sell, transfer, dispose of or otherwise part with any of his assets to avoid payment of any liability, Under this act the total income of such person for the period from the expiry of previous year to the date when the assessing officer commence proceedings under this section is chargeable to tax in the in that assessment year. Sir जिस साल आप ये ट्रांसफर करने की कोशिश कर रहे हो, हम अब आपकी असेसमेंट के लिए असेसमेंट ईयर तक का वेट नहीं करेंगे, आपकी इनकम करंट प्रीवियस ईयर में ही असेस कर ली जाएगी और अगर कोई आपके ऊपर लायबिलिटी अगर आ रही है तो आपको उसके ऊपर वो टैक्स पे करना पड़ेगा। तो अगर मैं समराइज करूं सर फिलहाल चारों को, तो आप ऐसा समझो कि जनरल रूल ये बोलता है कि income of the previous year should assessed in the assessment year. Income of the previous year is assessed in the assessment year. Her previous year की इनकम पर आपको टैक्स कब देना है? असेसमेंट ईयर पर। ये क्लियर, ये जनरल रूल है। लेकिन इस जनरल रूल के कुछ एक्सेप्शन है। Exception number one, non resident shipping. दूसरा, person leaving India for long time और permanently. Third, body formed for short duration. Fourth, अब भी पढ़ा, fourth, trying to transfer asset to avoid tax liability. और पांचवा पांचवा और आखिरी, इनकम ऑफ डिसकंटिन्यूड बिजनेस। मैंने एक बिजनेस खोला, अच्छा चल रहा था, बढ़िया चल रहा था, फॉर एग्जांपल दो हज़ार पंद्रह में खोला, बढ़िया चल रहा था, मजा आ रहा था, लेकिन फिर कोविड आ गया और कोविड मिड सेशन में मुझे रियलाइज हो गया कि यार अब अपने बस की नहीं है और अभी बिजनेस नहीं चलेगा। मैंने डिसाइड कर लिया बिजनेस को मैं बंद कर रहा हूँ। अभी तक सब बढ़िया चल रहा था, तो मतलब पंद्रह सोलह सोलह सत्रह सत्रह अठारह अठारह उन्नीस सबके टैक्स बराबर चल रहे थे। उन्नीस में आया, उन्नीस बीस भी मैंने जैसे चल, फिर जो सेकेंड वेव आई मुझे रियलाइज हो गया कि यार अब अपने बस की बात, और मैं अब बिजनेस को क्या करना चाह रहा हूँ, डिसकंटिन्यू कर रहा हूँ। तो जैसे ही बिजनेस डिसकंटिन्यू होगा, जिस दिन डिसकंटिन्यू उस दिन कहानी खत्म। अब अगले दिन से तो बिजनेस रहा ही नहीं। अगर बिजनेस अगले दिन से रहा ही नहीं तो फिर आप टैक्स किससे मांगोगे? जब कोई होगा ही नहीं, जब बॉडी ही नहीं है, तो आप फिर वही बात है, गिले शिकवे कैसे जब आदमी नहीं रहा। तो अगर आप किसी बिजनेस को डिसकंटिन्यू कर रहे हैं sir mid of the session में, या कभी भी डिसकंटिन्यू कर रहे हैं, तो सर असेसमेंट ईयर तक का वेट अब नहीं होगा। आपको क्या करना पड़ेगा सर, असेसमेंट करवाना पड़ेगा उसी प्रीवियस ईयर में जिस ईयर में आप उसको डिसकंटिन्यू कर रहे हैं। हाँ या ना? एक बार पढ़ लेते हैं। Where any business or profession is discontinued in any assessment year. ये बार बार असेसमेंट ईयर पता है क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि हर प्रीवियस ईयर कभी ना कभी, अभी तो हमने समझा कि अगर आज कोई साल प्रीवियस ईयर है तो पहले कभी असेसमेंट ईयर, अगर आज मेरा असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस है तो आगे जाकर ये क्या बन जाएगा, प्रीवियस ईयर बनेगा। इसलिए बार बार बोल रहे हैं।
The income of the period, the income of the period from expiry of previous year up to the date of such, आपने जितने महीने चलाए, जैसे से फॉर एग्जांपल मैंने ना सितंबर में बंद कर दिया, फर्स्ट ऑफ सितंबर को मैंने बिजनेस डिसकंटिन्यू कर दिया, तो मेरा ईयर कहां से चालू हुआ था, फर्स्ट ऑफ अप्रैल से, फाइनेंशियल ईयर बोले या प्रीवियस ईयर बोले, फर्स्ट ऑफ अप्रैल से लेकर फर्स्ट ऑफ सितंबर तक आपकी जो भी इनकम होगी वो कैलकुलेट की जाएगी, और उस पर अगर कोई टैक्स लायबिलिटी बनती तो इसी प्रीवियस ईयर में आपको वो टैक्स भी भरना पड़ेगा। आप डिसकंटिन्यू कर दीजिए, फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये है सर पांच एक्सेप्शन जनरल रूल के। और जनरल रूल क्या था, जनरल रूल क्या था कि sir income of the previous year should be assessed in the assessment. बोलो बात समझ में आती है? अब इनके ऊपर क्वेश्चन आप समझ सकते हैं, आप भी आ, आ, बिल्कुल आ सकते हैं, चाहे आप एम सी क्यू बेसिस में ले लें, या मुझे पर्सनली वो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट वाली जो बात है वो पसंद है कि वो क्वेश्चन आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है। लेकिन याद ये रखना है, जो अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं कि seven point five percent is not the amount of tax. बच्चों को ऐसा लगता है कि साढ़े सात परसेंट टैक्स है, साढ़े सात परसेंट टैक्स नहीं है, साढ़े सात परसेंट टैक्सेबल इनकम है। एंड I hope दोनों में अंतर है और वो आप समझते हैं। बोलो यहां तक मामला क्लियर है क्या? तो आज अभी तक फिलहाल हमने क्या सीखा, assessment year and previous year, correct, पक्का? क्योंकि इनकम टैक्स में अगर कुछ बहुत ज़रूरी है तो वो फिलहाल तो यही है कि आप इन दोनों को समझें कि सर असेसमेंट ईयर क्या होता है और प्रीवियस ईयर क्या होता है। अब आप चाहें तो देखो यहाँ पर दो एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, आप एक बार ज़रूर रीड कर लीजिए बेटा दोनों एग्जाम्पल। वैसे मैंने बता दिए हैं बट ठीक है, फिर भी आप एक बार रीड कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। बोलिए पढ़ा, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं क्योंकि ऑलरेडी अपन ये चीज़ डिस्कस कर चुके हैं। ठीक है, आगे आ जाते हैं। हाँ जी चलिए अब बात करते हैं इंडिया की कि सर इंडिया मतलब क्या। तो मैंने बोला ना कि वैसे तो चीज़ें ऐसी होती हैं ना कि जो हम नॉर्मली समझते हैं वो अलग चीज़ें हैं और लॉ के हिसाब से मीनिंग अलग होते हैं। तो हमें ये समझना पड़ेगा कि सर इंडिया के मायने क्या हैं, इंडिया का मतलब क्या है। तो देखें एक बार धीरे धीरे पढ़ने की शुरुआत करते हैं। उन्होंने लिखा है इंडिया का मतलब होता है सर, क्या लिखा सर इंडिया का मतलब क्या होता है सर, जल्दी देखिए, इंडिया का मतलब होता है सर Territory of India as per article one of the constitution. मतलब कॉन्स्टिट्यूशन अगर आप पढ़ोगे तो उसका जो आर्टिकल वन है उसमें सबसे पहले उन्होंने क्या बताया है, इंडिया का मतलब समझाया। ठीक है, आगे क्या लिखा है, its territorial water, sea bed, subsoil, underlying such water, continental shelf, exclusive economic zone, any other specified maritime zone and air space. ठीक है सर, ये आपको बात जो समझ में आई बहुत अच्छी बात है, नहीं आई और अच्छी बात है। अपन समझते हैं इंडिया मतलब क्या। ठीक है, देखो आपने पहले कहीं समझा सीखा वो ठीक है, मैं इसे बनाने की कोशिश करूंगा कुछ कुछ, बाकी मैं आर्टिस्ट तो बिल्कुल भी नहीं हूँ, फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि कुछ अच्छा सा ड्रॉ कर लूँ आपको समझाने के हिसाब से। ठीक है, तो हाँ वाह वाह बढ़िया बनाया। हाँ चलो, ये मैंने नीचे का पार्ट बनाया केवल समझाने के लिए। आप मुझे बताइए, अगर मैं आपसे पूछूं इंडिया मतलब क्या, तो ये तो सब जानते हैं कि सर जितना हमारा लैंडमास है वो तो हमारा इंडिया है। तो जितना ये ये वाला एरिया देख रहे हैं ना, जो जितनी जमीन है आप ऐसा समझो वो तो इंडिया ही है, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। इंडिया के जो लैंडमास के ऊपर एयर स्पेस है वो भी किसका है, इंडिया का है। अब होता क्या है कि सर ये तो इंडिया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब इंडिया को बताया गया समझाया गया तो सर कहीं ना कहीं जो इंडिया से जुड़ा हुआ पानी है, समुद्र है, सी, उसमें भी क्या है, कुछ कुछ इंडिया का पार्ट लिया गया है। तो वो कैसे लिया गया उसको अपन सीखते हैं। देखो मैं इसको हल्का सा नीचे करता हूँ और आपको कुछ बना के बताता हूँ, और I think आज आपका ये डाउट या अगर होगा तो ये क्लियर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दो तीन वर्ड यूज हुए हैं, वो अपन एक बार समझ लेते हैं। ये मतलब क्या है सर आपका, मैं बोल देता हूँ आपका यहाँ से पानी चालू हो रहा है जहाँ मैंने वो लाइन बनाई, यहाँ से सर ट्वेल्व न्यूटिकल माइल्स, कितना लिखा मैंने, ट्वेल्व न्यूटिकल माइल्स, और यहाँ से सर दो सौ न्यूटिकल माइल्स। जो वाटर में डिस्टेंस को मेज़र किया जाता है उसको अपन मीटर किलोमीटर में नहीं मेज़र करते हैं, उसकी एक मेजरिंग यूनिट होती है nautical miles. Nautical one nautical miles equals to होता है one point eight five two kilometre. तो उन्होंने बोला सर, उन्होंने बोला सर देखो अब यहां से पानी चालू हो रहा, वो इंडिया के मैप पर फोकस करो, यहां से पानी क्या हो रहा है, चालू हो रहा है, यहां से मैं कितना गिनूंगा, बारह, यहां से कितना गिनूंगा, बारह न्यूटिकल माइल्स। अगर आप जहां से सर बिल्कुल पानी चालू हो रहा वहां से जो बारह न्यूटिकल माइल्स होता है उसको बोलते हैं टेरिटोरियल वाटर। ये लिखा देखो, ये मिला, यहां लिख दूं मैं बारह न्यूटिकल माइल्स, बोलो हाँ। मतलब जहां से जहां से लैंडमास से पानी चालू हो रहा वहां से कितना गिनना है, बारह न्यूटिकल माइल्स, उसको क्या बोलेंगे, टेरिटोरियल वाटर। और जहां से पानी चालू हो रहा वहां से दो सौ न्यूटिकल माइल्स, कितना, दो सौ, उसको बोलते हैं नहीं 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 स्पेशल एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन।
बोलो ठीक है। मतलब सर आप समझो, लैंडमास इंडिया, लैंडमास के ऊपर एयर स्पेस इंडिया, और पानी से बारह न्यूटिकल माइल्स इंडिया, उसको हमने क्या बोला था? उसको बोला टेरिटोरियल वाटर। और जहां से पानी चालू हो रहा वहां से दो सौ nautical miles exclusive economic zone, ये भी इंडिया कहलाएगा। बोलो यहां तक ठीक है। अब मुझे बताओ पानी के अंदर की जो जमीन है वो किसकी? तो वो भी किसके अंदर आएगी? इंडिया के अंदर आएगी। देखो कहीं तो लिखा होगा डायरेक्ट, ये लिखा देखो सी बेड, सी बेड है, सब सॉइल है, मतलब उसके नीचे जमी हुई जो जमीन है वो भी किसकी है सर? इंडिया की है। वो भी किसकी है सर? अच्छा मुझे बताओ, एक और लिखा होगा कॉन्टिनेंटल शेल्फ, लिखा है कहीं? हाँ जी बिल्कुल लिखा है कॉन्टिनेंटल शेल्फ। अच्छा आप किसी कभी आ, नदी में गए हो? कभी नदी में गए हो? स्विमिंग पूल में गए हो? अच्छा स्विमिंग पूल में आपने देखा होगा ना कि जैसी मान लो एक स्विमिंग पूल है, मान लो यहाँ बना ही देता हूँ मैं स्विमिंग पूल, ये मान लो स्विमिंग पूल है, ठीक है। आपने जैसे ही स्विमिंग पूल से पहला कदम पानी में डाला, डुप से अंदर, क्योंकि उसका जो मेजरमेंट होता है वो बिल्कुल एग्जैक्ट सेम होता है। लेकिन कभी अगर आप किसी नदी में जाओ तो क्या नदी ऐसे मिलती है? ऐसे ऐसे मिलती है कि तुम यहाँ खड़े हो सीधे पांव डाला तो डुप, कि उसका जो नदी चालू होती है वो ऐसे होती है कि देखो पहले धीरे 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 फिर गहरी होती जाएगी, ऐसी होती है ना, ऐसे तो नहीं होती ना कि सीधे पांव रखो और सीधे अंदर। अपन ऐसा बोलते हैं ना, जब किसी नदी में आप जाओगे तो इनिशियल में आप कम डूबे हो, फिर धीरे धीरे आगे बढ़ते जाओगे तो और डूबते जाओगे और पानी बढ़ता जाएगा, धीरे धीरे गहराई, तो मतलब उसका कैसा है लेवल, वो स्लोप टाइप का है। ये जो स्लोप है ना, ये वाला, ये जो स्लोप है कोई बोलते हैं शेल्फ, ठीक है साहब, ठीक है, इसको बोलते हो। तो ये भी किसका पार्ट है? इंडिया का पार्ट है। तो वापस से इंडिया में क्या क्या आ गया? आर्टिकल वन ने जो समझाया वो आ गया, पूरा लैंडमास आ गया, पूरा एयर स्पेस आ गया, फिर टेरिटोरियल वाटर आ गया, फिर एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन आ गया, फिर सी बेड है, सब सॉइल है, ये सारा क्या आ गया? ये India as per income tax act है। इस बात को आपको समझना पड़ेगा। हर एक्ट के हिसाब से सर इंडिया का मीनिंग बदल जाता है। जैसे आप मुझे बताओ दो सौ न्यूटिकल माइल्स इंडिया का पार्ट है कि नहीं है इनकम टैक्स के हिसाब से? है, बट कस्टम के हिसाब से नहीं है। कस्टम के हिसाब से इंडिया केवल होता है बारह न्यूटिकल माइल्स तक। मतलब जैसे ही बारह न्यूटिकल माइल्स के बाहर आपका सामान गया, it is assumed to be export. मैं वापस बोलता हूं, मैंने क्या बोला सर, आप मुझे बताओ इंडिया इनके हिसाब से यहां से कितना है? दो सौ, और बारह तो उसमें है ही। तो अगर इनकम टैक्स की बात करें तो सर जहां से पानी चालू हो रहा वहां से दो सौ न्यूटिकल माइल्स तक इंडिया है। ये कौन बोल रहा है? Income tax act. लेकिन अगर आप कस्टम एक्ट को पढ़ोगे तो वो इस, इस बात को नहीं मानते हैं। वो बोलते हैं नहीं, इंडिया मतलब पानी से बारह न्यूटिकल माइल। जैसे ही मतलब मैं बारह न्यूटिकल माइल के बाहर गया, वो आप इंडिया के कहां हो गए? बाहर। और अगर मैं बारह न्यूटिकल माइल के बाहर अपना सामान ले गया, वो मान लेते हैं आपने एक्सपोर्ट कर दिया।
और जैसे ही कोई शिप मान लो इंडिया या इंडिया साइड आ रहा है और अगर वो बारह न्यूटिकल माइल के अंदर आ जाएगा तो वो क्या मान लिया जाएगा, इंपोर्ट। तो आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा कि सर हम बात कॉन्सेप्ट की कर रहे हैं, ये जो इंडिया का मीनिंग है ये किसके हिसाब से है सर, इनकम टैक्स। अब नीचे देखो पॉइंट नंबर फाइव में भी कुछ लिखा है, पॉइंट नंबर फाइव में भी कुछ लिखा है, any other specified maritime zone and the air space above the territory and territorial water. Specified maritime zone means the maritime zone as referred in the, तो एक एक्ट का नाम दिया गया है, समय समय पर जो चीज़ें हैं अगर मान लो उन्होंने और कोई एरिया स्पेसिफाई किया तो वो भी इंडिया के अंदर इंक्लूड हो जाएगा। लेकिन मैं बोला ना कि अपन को ये तो फिर लास्ट में हर जगह मिलना है कि गवर्नमेंट को पावर तो दी जाएगी, तो वो वहाँ पर पावर दी गई है कि अगर वो चाहें तो इस एरिया को कभी और अगर उनको लगता है कि बढ़ाना है या कुछ और स्पेसिफाई करना है, और अगर उन्होंने कुछ स्पेसिफाई किया तो वो भी इंडिया की डेफिनेशन के अंदर आ जाएगा। तो ये थी सर डेफिनेशन ऑफ इंडिया। बोलो सर यहाँ तक मामला क्लियर? बोलो यहाँ तक मामला क्लियर है? देखो धीरे धीरे अपन आगे बढ़ते जा रहे हैं सर। अगला क्या लिखा है सर, अगला क्या लिखा है sir, maximum marginal rate and average rate of tax. एक बार एक काम करो ना, आप इसको पढ़ो पहले क्या लिखा है इसमें, एक बार इसको ना सभी लोग रीड करिए। देखो क्या लिखा, average rate of income tax means the rate arrived. इस रेट तक कैसे पहुंचोगे? By dividing the amount of income tax calculated on the total income by such total income. तो समझ में आया सर? देखो ना एवरेज रेट कैसे निकलेगी, तो एवरेज रेट निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, means the rate arrived at by dividing the amount of income tax. आपने जो टोटल इनकम है उस पर क्या निकाला होगा, टैक्स। टोटल इनकम पर जो आपने टैक्स निकाला है उस टैक्स अमाउंट को करेक्ट आंसर डिवाइड कर दीजिए आप अपनी टोटल इनकम से, तो आपको क्या मिल जाएगी, एवरेज टैक्स। जैसे आप समझिए ना, अगर अगर कोई पर्सन ना इंडिविजुअल है तो उसके ऊपर क्या लग जाएगा, स्लैब रेट लगेगा, ढाई लाख से पाँच लाख, फिर आगे, तो उसका तो देखो हर एक स्लैब में टैक्स रेट क्या है, अलग अलग है, तो उसका क्या आ जाएगा, उससे टोटल अमाउंट, टोटल टैक्स आ जाएगा। उस टोटल टैक्स को मैं डिवाइड किससे कर दूं, उसकी टोटल इनकम से, तो मुझे मिल जाएगा एवरेज रेट।
मैं ये नहीं बोलूंगा कि यहां से यहां पांच परसेंट है, फिर उसके बाद बीस परसेंट है, फिर उसके बाद तीस, मुझे ऐसा बोलने की जरूरत, मैं ये बोलूंगा कि इसकी total income on an average इस रेट से टैक्सेबल हुई है। तो अगर मैं मेरे टैक्स अमाउंट को डिवाइड कर देता हूं किसी की टोटल इनकम से, तो वो आता है average rate of income tax. ये कहाँ यूज होता है, कब होता है, ये तो जब अपन आगे बढ़ेंगे तो आपको मिलता जाएगा, लेकिन अभी हमें समझना ये जरूरी है कि एवरेज रेट ऑफ टैक्स होता क्या है। ठीक है, जैसे अगर आप सोचो ना, अगर अगर आपने कभी ना इलेवन ट्वेल्थ में या कहीं भी आपने स्टेटिस्टिक्स पढ़ा हो, तो स्टेटिस्टिक्स में कॉन्सेप्ट होता था अर्थमेटिक मीन, अगर याद हो आपको, मीन मीडियन मोड में से एक होता था अर्थमेटिक मीन, और मीन होता है सर सिंपल एवरेज। अगर दस बच्चे हैं क्लास में और दस के इनकम टैक्स के नंबर अगर मैं बोलूं कि सर Tax Laws में कितने कितने नंबर आए, तो इंस्टेड ऑफ कि मैं दस के अलग अलग पूछूं और अलग अलग याद रख पाऊं, मैं क्या करूं सर दस के नंबर लूं और डिवाइड बाय दस कर दूं तो क्या जाएगा, एवरेज। तो मतलब मुझे अल्टीमेटली एक फिगर याद रखने में ज्यादा परेशानी नहीं होगी कि इस क्लास के अंदर जो दस बच्चे हैं हर बच्चे के ऑन एन एवरेज मार्क्स इतने आए, तो वो क्या है सर, एवरेज है। बस यही कॉन्सेप्ट यहां पर है सर। दूसरा क्या लिखा सर, दूसरा क्या लिखा, maximum marginal rate. Maximum marginal rate क्या लिखा सर, अंदर पढ़िए एक बार। To mean the rate of income tax including surcharge on the income tax if any. अब सरचार्ज तो अभी आप समझते नहीं हो, बट सरचार्ज आप ऐसा समझ लीजिए कि इनकम टैक्स के ऊपर जो टैक्स के ऊपर टैक्स लगता है ना उसको बोलते हैं सरचार्ज। तो अभी तो क्योंकि अपन ने रेट्स नहीं पढ़े हैं तो अभी सरचार्ज तो आपको समझ में उतना नहीं आएगा, बट फिलहाल सरचार्ज का मतलब होता है टैक्स ऑन टैक्स। जो बहुत सुपर एलाइट क्लास के लोग होते हैं ना, अमीर से भी अमीर लोग, उनसे हम टैक्स नहीं लेते अकेले, टैक्स के ऊपर भी टैक्स लेते हैं, उसको बोलते हैं सरचार्ज। तो वो हम पढ़ेंगे। तो सर उन्होंने बोला एम एम आर क्या होता है, एक ऐसी रेट है जिसमें सरचार्ज भी इंक्लूड होता है। सरचार्ज की अलग रेट होती है, सरचार्ज भी इंक्लूड होता है, including surcharge on the income tax if any applicable in relation to highest slab of income in case of individual, A O P, B O I as the case may be specified in Finance Act of relevant year. Sir बस कुछ भी नहीं है, हर साल के फाइनेंस एक्ट हम पढ़ेंगे, उसमें एक मैक्सिमम मार्जिनल रेट दी होगी कि अगर किसी पर्सन की इनकम किसी भी वजह से कैलकुलेट नहीं हो पा रही है तो हम उसकी इनकम किस रेट से निकालेंगे, एम एम आर से। हम उससे किससे निकालेंगे, एम। मैं आपको ऐसे समझाता हूँ, मान लो आप कहीं ना किसी ट्रेन में बैठ गए डब्ल्यू टी विदाउट टिकट और आप पकड़े गए, तो आप अगर बोलोगे ना कि नहीं नहीं सर मैं भोपाल से चढ़ा और मेरी इंदौर तक ही जर्नी थी, तो भोपाल से इंदौर तक का किराया ले लो, आपको क्या लगता है भोपाल से इंदौर तक का किराया लेगा वो? वो एम एम आर लेगा तुमसे, ट्रेन कहां से चली थी और कहां तक। This is called, अपन ऐसा समझे कि वही क्या है, एम एम आर है। कि वैसे तो इनकम जैसे कैलकुलेट होती है वैसे ही कैलकुलेट होगी, लेकिन अगर किसी कारणवश नहीं हो पा रही तो हम किससे ले लेंगे फिर, एम एम आर से ले लेंगे, वो कहलाती है मैक्सिमम मार्जिनल। बोलो सर यहां तक मामला क्लियर है क्या? कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी टेंशन आ रही हो तो बताइए। बोले बोलिए बोलिए बोलिए।
एकदम क्लियर, पक्का? तो हरिवंश राय बच्चन साहब है ना, उनकी चार पंक्तियां हैं जो मुझे बड़ी पसंद है कि अभी कहाँ आराम बदा है, मूक निमंत्रण छपना है, अरे अभी तो मीलों मुझको मीलों मुझको चलना है। ये जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं ना, इनकी जर्नी बेटा ऐसी है। कल सी ए फाइनल सी इंटर का रिजल्ट आया, कुछ ऑब्वियसली बात है क्वालिफाई होंगे, बढ़िया। तो बट ना ऑलवेज ना दोनों ही साइड होते हैं ना कि those who are making बहुत बढ़िया बात है, those who are not making वो भी कहीं ना कहीं। तो आप सोच कर देखो ना कि वापस से उस जर्नी को चालू भी तो करना है, और बहुत सारे बच्चे कल से ही बिल्कुल लग गए होंगे या चालू कर दी होगी। तो ये कहानी ऐसी है, खुद को आपको डे बाय डे मोटिवेट ही रखना है बस। हाँ, इसमें अगर कुछ पॉजिटिविटी है जो आपको रखना चाहिए वो ये है कि मैं ऐसा मानता हूँ कि इससे बढ़िया कोर्स कोई हो नहीं सकता था, क्योंकि इसमें ना आपको हर एरिया का नॉलेज दिया जा रहा है। अगर आप देखो इनकम टैक्स लॉ को देखो, कंपनीज लॉ को देखो, या companylaw तो मैं एक बोल रहा हूँ, cs के अंदर तो आप कितने सारे लॉ पढ़ रहे हो, तो आप सोच कर देखो ना कि कितना एक प्लेंटी ऑफ नॉलेज है जो आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। और अगर आप इस सबको अपने अंदर रखते हो तो मेरे हिसाब से यार आप वो पर्सन हो जो शायद कभी लोग बनने का सपना देखते हैं और वो सपना शायद अधूरा रह जाता है या बीच में ही छोड़ देते हैं। तो अगर आप जैक मा का नाम सुना है कभी, अली बाबा के फाउंडर जैक मा, तो उनकी एक बड़ी अच्छी सेइंग है कि today is difficult, tomorrow is more difficult, but day after tomorrow is beautiful, but most of the people die tomorrow evening. तो ये बड़ी अच्छी मुझे लगती है। और ये ये ऐसी सेइंग है ना जो मैं आपको सुनाता हूँ ना, मुझे ऐसा लगता है कि ये सी ए cs बच्चों के लिए बनाई गई हैं। अच्छे दिन आते हैं लेकिन अच्छे दिन तक आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, और इंतज़ार की ही कहानी, पेशेंस तो हमारे कोर्स में सबसे ज़्यादा चाहिए, और जो पेशेंस रखेगा वही आगे बढ़ पाता है, क्योंकि अगर आप एक बार में ही बिखर गए तो फिर निखर नहीं पाओगे। अगर निखरना है तो बिखरना भी बड़ा ज़रूरी है। ठीक है सर, आइए आइए सर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ तक अपना फिलहाल जो डेफिनेशंस का मामला चल रहा था वो चल रहा है, और अब हम आ गए हैं सर सबसे बड़ी डेफिनेशन के ऊपर जिसका नाम है इनकम। क्योंकि अल्टीमेटली हमें तो उसी चीज़ पर टैक्स लगाना है, अगर इनकम है तो नहीं, अगर इनकम है तो है और नहीं है तो तो हमें ये तो सीखना पड़ेगा ना सर इनकम किसको बोला जाएगा या इनकम में क्या क्या आएगा। तो लीजिए सर कहानी शुरू करो। The definition of income as given in section two twenty-four of the Act start with the word include. पता ये क्यों लिख रहे हैं start with the word include? एक होता है ना, एक होती इंक्लूसिव डेफिनेशन, एक होती है exclusive definition. Sir in exclusive definition का मतलब यह होता है कि जो हमने कह दिया बस वही, उससे आगे कुछ नहीं। जो हमने कह दिया, अगर यहां पर लिखा होता इनकम मींस, ये होती है एक्सक्लूसिव डेफिनेशन। मींस का मतलब जो हम बोल रहे हैं बस इनकम में वही आएगा, उसके ऊपर कुछ भी। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं लिखा। बहुत सारी डेफिनेशन आप पढ़ोगे, जैसे पढ़ा पढ़ोगे इनकम इंक्लूड्स, मतलब हम जो बोल रहे हैं वो तो इनकम है ही, कल को अगर किसी और चीज को भी हमें इसमें डालना होगा तो हम डाल देंगे। इसलिए देखो उन्होंने लिखा कि the word start from include, therefore the list is inclusive not exclusive. ये लिस्ट जो इनकम की लिस्ट है सर इंक्लूसिव है, हमारा अभी जितना दिमाग चला हमने उतना लिख दिया, कल को आगे जाकर कुछ और याद आएगा ना हम लिख देंगे। तो आप ये नहीं बोल सकते ऐसा क्यों किया, ऐसा आप तब बोल सकते थे जब ये डेफिनेशन एक्सक्लूसिव होती, लेकिन एक्सक्लूसिव बना रखी हमने तो, तो जितना है वो तो है ही, आगे जाके और कुछ याद आता जाएगा, हम इसमें एड ऑन करते जाएंगे। चलो क्या क्या, the definition commence enumerate certain items including those which cannot ordi- uh, ordinarily be considered as income but are treated statutorily as such. तो उन्होंने बोला कि हम इसके अंदर आपको कुछ आइटम्स बताएंगे जो इनकम है और कुछ ऐसे आइटम होंगे जो जनरली इनकम कंसीडर नहीं किए जा सकते, बट फिर भी हम उसको इनकम कंसीडर कर रहे हैं। तो आपको तो ये मान के चलना है कि जो यहाँ पर दिया गया वो सब कुछ इनकम, और उनके थ्रू अगर आपके पास कहीं से पैसा आ रहा है तो फिर टैक्स लाइबिलिटी आपके ऊपर आएगी ही आएगी। चलो क्या क्या लिखा सर, एक बार अगर डायग्राम के अंदर अपन पढ़ें तो सबसे पहला लिखा है कैश और काइंड। सबसे पहला और सबसे आसान तरीका तो यही होता है कि आपके पास किसी के थ्रू कोई कैश आया या कोई सामान, काइंड। दूसरा क्या लिखा है, रिसीट, एक्रूअल बेसिस हो सकती है और रिसीट बेसिस होती है। एक होता है एक्रूअल बेसिस, एक होता है एक्चुअल बेसिस या रिसीट बेसिस। थर्ड क्या लिखा है, लीगल और इलीगल सोर्स। तो यार तो पैसा आपके पास लीगली आ रहा हो या इलीगली आ रहा हो। फिर टेम्पररी और परमानेंट नेचर। फिर लिखा है लमसम और instalment. Gift, income from other source में बहुत बड़ा पोर्शन आता है किसका, गिफ्ट का। और रेवेन्यू और कैपिटल नेचर। तो मतलब इनकम के अंदर अगर मैं बात करूं तो अपन को इतनी सारी चीजें पढ़नी और समझनी है कि सर अगर मेरे पास कैश आया तो क्या करूंगा, अगर काइंड में आया तो क्या करूंगा, एक्रूअल कंसीडर करना है कि एक्चुअल कंसीडर करना है। फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको एग्जांपल दूं एक्चुअल और एक्रूअल और एक्चुअल का, सर अगर मैं यहाँ पर अपनी सर्विसेज दे रहा हूँ तो बट ऑब्वियस है मैं कुछ तो अर्न कर रहा हूँ यहाँ से, बट अभी तो क्लास को तीन ही दिन हुए, तो मैंने पहले तो पैसे ले नहीं लिए होंगे इनसे, तो मतलब एक्चुअल क्या मुझे कोई पैसा रिसीव हुआ क्या, बट मेरे पास राइट टू रिसीव है, पैसा लेने का राइट तो आ गया ना मेरे पास, मतलब इनकम एक्रूड तो हो गई बट एक्चुअली भी मिली। तो इनकम टैक्स बेटा एक्चुअल को मानेगा कि एक्रूअल को मानेगा? इनकम किसको? नहीं, दोनों को तो कैसे करेगा भाई? अगर एक्चुअल को कंसीडर करेगा, अगर एक्चुअल को कंसीडर करेगा तो जब मुझे मिलेगी तब वो मेरे से इनकम टैक्स मांगेगा, और अगर एक्रूअल को कंसीडर करेगा तो वो क्या बोलेगा, सर देखो आपको मिली नहीं मिली वो ठीक है, बट एक्रूड तो हो गई ना, एक्रूड हो गई मतलब आपके ऊपर टैक्स लाइबिलिटी आ गई। तो मैं ये पूछ रहा हूं कि वो एक्रूअल को मानते होंगे या एक्चुअल को मानते होंगे?
तो देखो जनरली जो माना जाता है वो किसको मानते हैं, एक्रूअल को मानते हैं। अगर इनकम एक्रूड हो गई, that means if you have a right to receive the money, तो अभी रिसीव हुआ नहीं हुआ बाद में होगा वो अलग कहानी, बट आपके ऊपर टैक्स लाइबिलिटी तो आ जाएगी। चलिए एक बार अपन इसके अंदर चलते हैं और पढ़ने की और समझने की कोशिश करते हैं। क्या मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि एक बार ये डेफिनेशन का सिलसिला खत्म हो तो आपका ये समझ लो कि जो आपकी मॉड्यूल का चैप्टर नंबर टू है वो मेरे हिसाब से ऑलमोस्ट हो जाएगा। फिर हमें जो कहानी पढ़नी है वो पढ़नी है रेसिडेंस वाली। उसके पहले मैं आपको ये सिखाऊंगा कि किसी भी पर्सन की जो इनकम है वो कैसे कैलकुलेट होती है, what are the steps, और जैसे जैसे मैं स्टेप बताऊंगा ना पूरा सिलेबस आपका फिर उसी स्टेप में चलता रहेगा। जैसे फॉर एग्जांपल सबसे पहले अपन क्या करते हैं, उसका रेसिडेंशियल स्टेटस निकालते हैं, तो इसके बाद अगला चैप्टर क्या होगा आपका, रेसिडेंशियल स्टेटस। तो इस तरीके से फिर वो पूरा फ्लो चलने वाला है। लेकिन एक बार ये पूरा जो डेफिनेशंस का सिलसिला चल रहा है ना, मीनिंग का सिलसिला, ये एक बार खत्म हो जाए तो क्लास फिर और इंटरेस्टिंग हो जाएगी और मज़ेदार हो जाएगी। लेकिन मैंने बोला ना वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको ये तो गुजरना ही पड़ेगा, उसका कोई ऑप्शन है नहीं। तो ये आग का दरिया है और तैर के जाना है भाई साहब। चलो पहला क्या लिखा है, कैश और kind. So income may be received in cash और काइंड। इनकम कैश में भी आ सकती है और काइंड में भी आ सकती है। When the income is received in kind, देखो कैश में आएगी तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर काइंड में आई तो तो its valuation will be made in accordance with the. तो सोचो इनकम टैक्स रूल्स याद है, जब हमने कंपोनेंट पढ़ा था तो हमने बोला था C B D T have power to make rules. तो अगर अब सी बी डी टी ने रूल्स बना रखे हैं कि अगर कोई भी चीज आपको काइंड में, कोई इनकम काइंड में रिसीव हो तो उसका मॉनेटरी वैल्यूएशन कैसे किया जाए, उसकी मॉनेटरी वैल्यू कैसे निकाली जाए, इसके लिए रूल्स बना रखे हैं। उस रूल्स के हिसाब से आपको क्या करना पड़ेगा, उस काइंड का, उस सामान की मॉनेटरी वैल्यू निकालनी पड़ेगी और फिर उस पर टैक्सेबिलिटी आएगी। लिखा है इसके अंदर। दूसरा सर रिसीट बेसिस और accrual basis. Income arises either on receipt basis or on accrual basis. It may accrue to the taxpayer without it. अब मेरे ऊपर जैसे accrued तो हो गई, जब जबकि अभी मुझे एक्चुअली रिसीव नहीं हुई है, तो दोनों तरीके से हो सकती है। लीगल और इलीगल सोर्स में क्या लिखा है sir? The income tax law does not make any distinction between income accrued or arisen from legal source or income uh, with illegality. आप समझिए इस बात को। देखो इनकम टैक्स लॉ को इस बात से कोई नहीं फर्क पड़ता है कि आपकी इनकम लीगल सोर्स से आई या, आप सोच कर देखो लॉ मेकर्स कितना वाइड सोच के रखते हैं। अगर कल कोई लिख दिया होता कि हम आपकी इलीगल इनकम को टैक्स, मजा आ जाता लोगों को। आप सोच के देखो भाई, इनकम टैक्स को बिल्कुल सही बात है कि उनको इस बात से कोई फर्क पड़ना भी नहीं चाहिए। If you are earning any income then हमें टैक्स चाहिए, whether you are earning from legal source और इलीगल सोर्स। आप इलीगल कोई काम कर रहे हो वो हमारा काम नहीं है, उसके लिए हमने दूसरी बॉडी, वो तुम्हें पकड़े, वो तुम्हें जेल में भेजें, वो वो जाने। अगर तुम्हारे पास इनकम है हमें उसके ऊपर क्या चाहिए, टैक्स, बस हम इतना जानते हैं। तो हमें इनकम टैक्स लॉ कभी भी बेटा कोई डिफरेंस नहीं करता लीगल और इलीगल सोर्स में। If you have a income you must have to pay taxes, चाहे वो आपका लीगल सोर्स हो चाहे वो आपका इलीगल।
करेक्ट है बात? तो ये भी आपको याद रखना है। चलो अगला क्या लिखा सर, टेम्परेरी और, तो इससे भी कोई फर्क, आप कहीं से इनकम जनरेट कर रहे हैं सर वो मेरा टेम्परेरी सोर्स है, तो उससे क्या फर्क पड़ता है? आपका टेम्परेरी सोर्स हो या परमानेंट सोर्स हो, इनकम तो आ रही ना, और इनकम आ रही मतलब हमें सिंपल लॉजिक है। तो यहाँ पर भी बेटा कोई डिफरेंस नहीं है, चाहे आपका टेम्परेरी सोर्स हो चाहे आपका परमानेंट। अच्छा लमसम हो, इंस्टॉलमेंट हो, हाँ इंस्टॉलमेंट मतलब इंस्टॉलमेंट में उससे भी क्या फर्क, ये लिखा देखो लायबिलिटी टू टैक्स। चलो गिफ्ट बेटा, तो आप तो देखो ये लिखा सेक्शन, मैंने शायद परसों जिक्र किया था सेक्शन छप्पन टू टेन। तो जनरली देखो इन अगर आपको गिफ्ट मिल रही है बेटा तो इसकी टैक्सेबिलिटी छप्पन टू टेन में आती है। वहाँ पर कुछ गिफ्ट्स ऐसी होती हैं जो एग्जम्प्ट होती हैं, कुछ टैक्स गिफ्ट ऐसी होती है जो टैक्सेबल होती हैं। तो ये पूरी कहानी अपन कहाँ पर पढ़ेंगे, अदर सोर्स के अंदर, और बहुत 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 बढ़िया लेवल का एक डिस्कशन है। आपको शादी है, इसके ऊपर कोई गिफ्ट मिलती है तो भले उसकी कितनी वैल्यू हो, ऑलवेज एग्जम्प्ट होती है। तो एक पूरी एक लिस्ट है कि अगर इन इन ओकेजन पर आपको कोई गिफ्ट मिलती है तो फिर उस पर कभी भी टैक्सेबिलिटी नहीं आती है, वो अपन वहां पर पढ़ेंगे। देखो यहाँ क्या लिखा है, normally gift constitute a capital receipt in the hand of recipient, however certain gift are brought within the purview of income tax. Sir generally gift क्या है, कैपिटल रिसीट है, क्योंकि once in a life time मिलती है, ऐसा रेगुलर थोड़ी मिलती रहती कि हर महीने गिफ्ट मिल रही है, ऐसा तो कुछ होता नहीं। तो जनरली वो क्या है सर, कैपिटल रिसीट है। लेकिन कुछ गिफ्ट ऐसी हैं जिसको हम इनकम टैक्स के अंदर लेकर आए हैं, इनकम टैक्स के अंदर लेकर आए हैं मतलब उनके ऊपर टैक्सेबिलिटी आएगी। For example receipt of property without consideration, अगर आपने किसी को मान लो कोई प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दी, मैंने किसी को कोई घर गिफ्ट कर दिया विदाउट कंसिडरेशन, और इवन इन नॉमिनल कंसिडरेशन, मैंने एक करोड़ का घर किसी को ना ग्यारह रुपये में दे दिया या एक लाख रुपए में दे दिया, इसको क्या बोलते हैं कि आपने नॉमिनल कंसिडरेशन में, तो ये गिफ्ट है। तो टैक्सेबिलिटी कैसे निकालते हैं कि टोटल जो एक्चुअल मार्केट प्राइस है माइनस आपने कितना लिया, तो बीच का क्या पार्ट हो गया, उसको गिफ्ट दिया मतलब उसके ऊपर क्या आ जाएगी टैक्सेबिलिटी। तो वो यहाँ पर लिखा हुआ है। रेवेन्यू और कैपिटल नेचर क्या है सर, ये आपने अकाउंटेंसी में भर भर के पढ़ रखा होगा, रेवेन्यू रिसीट, कैपिटल रिसीट, तो वो यहाँ पर लिखा है कि income tax as the name implies is a tax on income and not a tax on every item of money receipt. देखिए समझिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपको समझना कि आपके पास कहीं से भी पैसा आ रहा है तो उस पर टैक्स नहीं लगेगा। एवरी मनी रिसीट पर टैक्स नहीं लगता है। वो मनी जो क्या बन जाए, जो इनकम कहलाए, जो इनकम की डेफिनेशन में फॉल हो, उसके ऊपर टैक्स देना है आपको। हम मनी टैक्स नहीं पढ़ रहे, हम इनकम टैक्स पढ़ रहे हैं। आप समझिए मेरी बात को, मैं वापस समझाता हूं। आपकी हर मनी रिसीट पर क्या टैक्स देना है आपको?
वापस बोलता हूं, क्या हर मनी रिसीट पर टैक्स देना है? तो मनी टैक्स थोड़ी पढ़ रहे हैं हम, क्या पढ़ रहे हैं? Income tax. अगर आपको कहीं से कोई पैसा मिला और अगर आपका वो मनी, जो पैसा आपको मिल रहा है, अगर वो इनकम की, जो हम डेफिनेशन अभी पढ़ रहे हैं, अगर वो इनकम की डेफिनेशन में फॉल हुआ तो वो क्या कहलाएगा? इनकम। और वो इनकम कहलाएगा तो उसके ऊपर क्या आएगी? टैक्सेबिलिटी। अदरवाइज उसके ऊपर टैक्सेबिलिटी। तो यही लिखा है, देखो क्या लिखा है, वापस आप पढ़ो, वापस पढ़ो। It is a tax on income, not a tax on every item of money receipt. ये मनी टैक्स नहीं है, ये इनकम टैक्स है। तो हर मनी रिसीट पर इनकम टैक्स लगे ऐसा जरूरी नहीं है, हर मनी रिसीट पर इनकम टैक्स लगे ऐसा जरूरी नहीं। उस मनी रिसीट को इनकम बनना पड़ेगा अगर उसके ऊपर टैक्स लगाना है तो। Therefore, unless the receipt of question constitute income as distinguished from capital, it cannot be charged to tax. तो जब तक कि सर किसी भी मनी रिसीट को इनकम ना बोल दिया जाए या वो इनकम की डेफिनेशन में ना फॉलो हो जाए, तब तक आप उस पर टैक्स नहीं लगा सकते हो। बोलो यहां तक मामला क्लियर? बोलिए यहां तक मामला क्लियर हो तो बताइए, यहां तक मामला क्लियर है? पक्का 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 पक्का? ये पी डी एफ आपको मिली कि अभी भी नहीं मिली? नहीं मिली? नहीं, आप ले नहीं रहे हो मुझे लग रहा है, आप सोच रहे हो ले लेंगे तो पढ़ना पड़ेगा। नहीं, मेरे बस मेरा इतना है आपसे कि देखिए, जब इस बात को आप समझिए मेरी बात को, कि जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन की तरफ चल जाएंगे ना, जैसे आपका जो नेक्स्ट यूनिट है या नेक्स्ट टॉपिक है रेसिडेंशियल स्टेटस, उसमें हम क्या करने वाले हैं बेटा कि हम क्लास के दौरान ही क्वेश्चन सॉल्व करते रहेंगे, तो उसमें ना एक एक अलग अंडरस्टैंडिंग बनने लगेगी और आपकी प्रैक्टिस भी चालू हो जाएगी। लेकिन जब तक ये ये थ्योरेटिकल जैसा कुछ पार्ट चल रहा है, इसमें मैं आपसे बस इतनी एक्सपेक्टेशन रख सकता हूँ कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आप पढ़ कर आए या आप उसको पढ़ कर रखिए। अब इसमें फिलहाल एज सच प्रैक्टिस कराने जैसा कुछ, लेकिन जैसे ही रेसिडेंशियल स्टेटस पे आएंगे तो वहाँ तो आपको पता है भर भर के क्वेश्चन है, तो हम वो क्लास के दौरान ही करेंगे। और क्लास के दौरान करेंगे जब तो क्लास की थोड़ा सा साइज भी बढ़ जाएगी, मतलब टाइमिंग भी बढ़ जाएगी, और लिखने का काम भी चालू हो जाएगा, प्रैक्टिस का काम भी चालू हो जाएगा। और अगर आप पूरी ईमानदारी के साथ प्रैक्टिस करते हो यहाँ पे, तो फिर मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको ना तो कोई कन्फ्यूजन आएगी, ना तो आपको घर पर जाकर कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत, ये आपको ध्यान रखना। हाँ जी मैम, भेज दिया तो एक बार आप देख लीजिएगा, ये ग्रुप में ऐड हो गए आप, ठीक है। हाँ, क्योंकि देखिए अब अपने पास कुछ भी नहीं बचा है बेटा, ये लास्ट है।
जो आपका कैपिटल और रेवेन्यू रिसीट वाला कॉन्सेप्ट है बेटा, ये लास्ट टॉपिक है, इसके बाद अपना रेसिडेंशियल स्टेटस हो रहा है चालू। कल से अपन चालू कर देंगे अपना रेसिडेंशियल स्टेटस। तो आज तक का अगर आपका कुछ होमवर्क है तो बेटा यही है कि आपको ये पढ़कर आना है। अभी तक का पेज नंबर बीस समझ लो, अठारह पर अभी दिख रहा होगा आपको, पेज नंबर बीस तक, जहां पर सेक्शन नंबर सिक्स चालू होगा उसके पहले तक, उसके पहले तक आपको सब कुछ पढ़ कर आना है। क्योंकि जब कल हम बात करेंगे रेसिडेंशियल स्टेटस की तो उसके पहले मैं आपको क्या बताऊंगा, पूरे स्टेप्स बताऊंगा जो आपको लिखने पड़ेंगे। तो पूरे स्टेप्स लिखने के साथ फिर हम बढ़ेंगे आगे। और कल जैसे जैसे कॉन्सेप्ट बढ़ता जाएगा वैसे वैसे क्वेश्चन या तो कल हो जाएंगे या तो परसों होंगे, वो अभी देखेंगे कब स्टार्ट करेंगे, लेकिन साथ में हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे ताकि क्लियरिटी और अंडरस्टैंडिंग एक अलग लेवल की। तो आज का आपका होमवर्क यही रहेगा कि आपको कैपिटल रेवेन्यू रिसीट तक की जो कहानी है वो पूरी की पूरी पढ़ना है। अगर in case of any doubt आता है तो या तो आप व्हाट्सएप के थ्रू, कॉल के थ्रू पूछ सकते हैं, या फिर कल क्लास जब आएंगे तब पूछ लीजिएगा। तो कल ये थोड़ा सा मैं आपको होमवर्क दे के जा रहा हूँ, ये देखिए ये जो लिखा है ना कैपिटल रेवेन्यू वाला, ये आपको पढ़ना है। बाकी इसमें सच क्योंकि बहुत ज़्यादा कोई टफ नहीं, मैंने आपके मॉड्यूल के ही क्वेश्चन दे रखे हैं बेटा, दिख रहा होगा आपको इलस्ट्रेशन नंबर वन, ये आपके मॉड्यूल का ही है, ये आपके मॉड्यूल का क्वेश्चन है। तो आप चाहें तो इसको एक बार सॉल्व कर सकते हैं, मैंने इसलिए डाल रखा था कि एक बार आप देख लीजिएगा तो ठीक है। एक बार क्योंकि अगर एम सी क्यू की बात करें तो उसमें आ सकता है कि कोई एक, एक आपको स्टेटमेंट दे दिया, उसमें कोई इनकम बोल दी और आपसे पूछा जाए कि ये रेवेन्यू नेचर की है या कैपिटल नेचर की, बिल्कुल आ सकता है, कोई दिक्कत तो है नहीं उसमें। तो ये एक बार आप देख लीजिए। तो मैंने दोनों इलस्ट्रेशन डाल रखे हैं, विद सॉल्यूशन डाल रखे हैं, तो या तो आप यहाँ से देख लीजिएगा या फिर आप मॉड्यूल से देख लीजिएगा, दोनों में से चलेगा। कल हम बात करेंगे सेक्शन नंबर फोर से, जो आपका चार्जिंग सेक्शन है। तो चार्जिंग सेक्शन तो जरूरी है कि सर हमें ये तो पढ़ना पड़ेगा ना कि under which section your income is going to be taxed, तो उसको बोलते हैं चार्जिंग सेक्शन। चार्जिंग सेक्शन छोटा सा है, आपको दिख रहा होगा। कल यहां से चालू करेंगे और फिर चलेंगे रेसिडेंशियल स्टेटस की तरफ। तो आज की क्लास ऑल्दो मेरे हिसाब से थोड़ी छोटी हो गई है, हाँ, बट चलेगा आज, क्योंकि कल से फिर मेहनत थोड़ी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो आज के लिए बेटा इतना ही, मिलेंगे आपसे कल, करेंगे कुछ ढेर सारी बातें, सीखेंगे कुछ नया ज्ञान। तब तक के लिए आप सब रखो अपना अपना ध्यान। Thank you so much guys, bye bye, see you, take care.